प्रिय दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। प्रिय दर्शकों, आज हम आपको बताएँगे मिथुन राशि वाले जातकों के लिए 2023 कैसा रहेगा और क्या उपाय करके आप अपने 2023 को अच्छा बना सकते हैं। आइए जानते हैं। मिथुन राशि वाले जातकों के लिए वार्षिक राशिफल 2023 के अनुसार यह साल एक चमत्कार की तरह साबित होगा। मिथुन राशि वाले जातकों के लिए इस साल आपका भाग्य, आपकी किस्मत आपका साथ देगी, क्योंकि शनि देव आपकी कुंडली के नौवें भाव में परिवर्तन करेंगे, जिसके चलते आपको कई बड़ी उपलब्धियां प्राप्त होंगी। कह सकते हैं कि आपकी इच्छाएं सभी पूरी होंगी। ग्यारहवें भाव में राहु का गोचर आपकी आर्थिक स्थिति को सोने पर सुहागा जैसे कह सकते हैं। आप बड़े स्तर पर अचानक से धन लाभ होने की संभावनाएं दिख रही हैं। मिथुन राशि वाले जातकों के लिए ये वर्ष वरदान की तरह साबित होगा। केतु आपके पंचम भाव में गोचर करने के कारण आपके प्रेम संबंध में उतार चढ़ाव हो सकते हैं। वैवाहिक शादीशुदा लोगों के लिए गृहस्थ जीवन में संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। कुल मिलाकर इस साल आपके जीवन में खुशहाली आ सकती है। बिगड़े हुए आपके काम बनेंगे। धन आगमन के मार्ग इस बार विशेष धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। नौकरी पैसा लोगों को मान सम्मान मिलेगा। प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। इस साल व्यापारियों का बिजनेस खूब आगे बढ़ेगा, जिसके चलते आपको अधिक धन लाभ होगा। और अगर आपकी बात करें सेहत की, तो कुल मिलाकर यह साल आपके स्वास्थ्य के हिसाब से भी बहुत ही अच्छा रहने वाला है। इस साल आप अपने जीवन में कई मुकाम हासिल करेंगे। 2023 को अच्छा बनाने के लिए उपाय करने भी बहुत ज़रूरी हैं। आइए हम आपको बताते हैं क्या उपाय करें। अच्छा, सर्वप्रथम उपाय आपको ये करना है कि सबसे पहले आप दिन की शुरुआत गणेश जी की पूजा के साथ करें। गणेश जी की पूजा में आप गणेश जी को कुछ मीठा भोग अवश्य लगाएं और साथ ही गणेश चालीसा का पाठ करें। साथ ही दूसरा उपाय आपको ये करना है, माँ दुर्गा की नियमित रूप से पूजा आराधना करनी है। और तीसरा उपाय यह है कि आपको प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य ही करना है। प्रिय दर्शकों, आज हमने आपको बताया मिथुन राशि वाले जातकों के लिए ये साल कैसा रहेगा और आप क्या उपाय करके अपने जीवन को अच्छा बना सकते हैं। प्रिय दर्शकों, अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में जय बजरंगबली अवश्य लिखें। धन्यवाद।